नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे कि जो capacitor होता है वो कैसे चार्ज होता है और कैसे डिस्चार्ज होता है। हमने बुक्स वगैरह में तो पढ़ा था चार्जिंग और discharging के बारे में, लेकिन आज हम इसमें प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, छोटा सा सर्किट है ये। इस सर्किट में दिखाया गया है कि capacitor को हम स्विच के द्वारा चार्ज करते हैं और दूसरे स्विच को ऑन करके उसको एलईडी के द्वारा डिस्चार्ज करते हैं। ये हमारा capacitor है। आप कोई भी capacitor ले सकते हैं, सैंतालीस सौ एम एफ डी का भी ले सकते हैं, वन थाउजेंड एम एफ डी का भी ले सकते हैं, वोल्ट कुछ भी हो चलेगा। ये देखिए एलईडी है। एलईडी से पहले कि हम रजिस्टर लगाते हैं 220 ओम का, ताकि हमें एलईडी में सप्लाई जाएगी वो एक उसके कंपेटेबल सप्लाई जाए, नहीं तो हमारा एलईडी ख़राब हो जाती है। आइए देखिए दोस्तों, ये काफ़ी आसान सा सर्किट है जिसके द्वारा आप इसमें दिखा सकते हैं चार्जिंग और discharging. जैसे हम इसको ऑन करेंगे तो हमारा जो फर्स्ट एलईडी है वो हल्की सी ग्लो करेगी और धीरे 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 वो उसकी ब्राइटनेस कम होती जाएगी और हम स्विच को ऑफ कर देंगे। जैसे दूसरा स्विच चलाएंगे तो हमारी जो capacitor चार्ज हुआ था उसी के द्वारा वो डिस्चार्ज हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, दोनों अगर हम स्विच ऑन कर देंगे तो हमारा बल्ब कंटिन्यू जलेगा। तो हमको ऐसा नहीं करना है, हम एक को ऑफ रखेंगे, यानी कि शुरुआत में हम दोनों को ऑफ रखेंगे और जैसे हम उसको ऑन करेंगे तो हमारा एलईडी जलने लगेगा। ये दो-, दोस्तों दोनों जो एलईडी है वो थोड़ी देर के लिए जलेगी, यानी कुछ सेकंड के लिए जलेगी। जो डिस्चार्ज वाली, देखिए दोस्तों इस तरीके से जो डिस्चार्ज वाली प्रक्रिया है काफ़ी जल्दी हो जाती है और एक ब्लिंक की तरह हमारी एलईडी जल के बंद हो जाती है। तो ये दिखाता है कि capacitor में जितना स्टोरेज था वो एलईडी तक गया और एलईडी उसको, वो जैसे स्टोरेज ख़त्म हो गया तो एलईडी बंद हो गई। इस तरीके से जलता है और काफ़ी थोड़ी कुछ सेकंड बाद ही बंद हो जाता है, यानी capacitor में काफ़ी कम चार्ज था क्योंकि छोटा capacitor है। तो दोस्तों हम इसका सर्किट समझ लेते हैं एक बार, ताकि आपको बनाने में आसानी हो जाए। देखिए दोस्तों, इसको बनाने के लिए हमें कुछ सामान चाहिए, जैसे बैटरी हुई, बैटरी cap हुई, दो एलईडी चाहिए हमको, दो स्विच चाहिए, एक हंड्रेड ओम का भी ले सकते हैं आप cap रजिस्टर दो लेने हैं आपको, और एक पीस लेना है आपको capacitor hundred ohm, hundred U F का, सॉरी हंड्रेड नहीं वन थाउजेंड यू एफ का। आइए अब सर्किट में देखते हैं। ये हमने capacitor लगा दिया है।
ये जो हमारे बीच में capacitor है और ये नाइन वोल्ट की बैटरी से जो सप्लाई जा रही है प्लस वाली, वो हमारे बैट capacitor के प्लस पे जाएगी। और, और जो माइनस capacitor का माइनस है ऊपर की तरफ, वहाँ पे लगा स्विच, और ये हमारी एलईडी, एलईडी के बाद में रजिस्टर। देखिए दोस्तों, ये फर्स्ट सर्किट है हमारा। ये हमारा हंड्रेड ओम का हमने रजिस्टर लगा रखा है एलईडी पे, और जो एलईडी, एलईडी के पास में स्विच, और फिर वापस एक स्विच लगाएंगे। दोस्तों हमें सब चीज़ें सोल्डिंग करनी है, क्योंकि बिना सोल्डिंग के ये काम नहीं हो पाएगा, तो आप इसको ज़रूर सोल्डिंग करवा लीजिएगा। एक एलईडी लगाएंगे दोस्तों, इसमें आपको प्लस माइनस का ध्यान रखना है एलईडी पे भी। और ये नीचे रजिस्टर के थ्रू एलईडी का पॉजिटिव सिरा सिरा बैटरी और capacitor के पॉजिटिव से जुड़ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से ये सर्किट है, काफ़ी सिंपल सर्किट है, और इसमें दो स्विच लगे हुए हैं। जैसे आप फर्स्ट स्विच को ऑन करते हैं तो हमारा capacitor चार्ज हो जाता है, और ये दिखेगा आपको एलईडी के थ्रू। एलईडी से ब्लिंक करके वापस बंद हो जाएगी धीरे धीरे, यानी कि हमारा capacitor चार्ज होते होते फुल चार्ज हो चुका है। और जैसे हम दूसरा स्विच ऑन करेंगे तो हमारा एलईडी, सेकंड एलईडी है वो ब्लिंक करके बंद हो जाएगी, यानी कि उसका डिस्चार्ज जो है वो हो चुका है एलईडी के थ्रू। तो यहाँ पे रजिस्टर लगाना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा project, प्लीज़ कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइएगा। आपका जो project है इस तरीके से दिखेगा।